आज के समय में भी इमांदारी कायम है सड़क पर गिरा नोटों का बंडल रजनीश शर्मा ने मुहमद यूसुफ के हवाले किया है मंजीर सुरंगानी मार्ग पर यूसुफ मुहमद के करीब 43,500 रुपे की राशी गिर गई उनका नक्रोड में मेडिकल स्टोर है शाम को दुकान बंद करने के बाद यूसुफ घर जा रहे थे इस दौरान उनका नोटों का बंडल गिर गया इस बारे में उन्होंने सोशल मीडिया पर भी सूचना साजह की इसके बाद मंजीर गाव के रजनीश शर्मा ने बताया कि मंगलवार सुबह वह अपने दो बच्चों सर्श शर्मा और मानस शर्मा के साथ सैर करने निकले थे सुरंगानी मार्ग पर उप्रियानु नामक जगह पर बच्चों ने नोटों का बंडल देखा रजनीश ने पैसे उठाए और इसे लेकर घर चले गए बाद में उन्हें सोशल मीडिया के माध्यम से नोटों का बंडल गायब होने की सूचना मिली मंगलवार शाम को रजनीश और उनके बच्चों ने मुहमद यूसुफ को 35,000 रुपे लोटा दिये अभी भी करीब 8,000 रुपे गुम है